नमस्कार दोस्तों, हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जो है, जो iti to का पेपर चल रहा है, 17 दिसंबर को जो ढाई बजे की शिफ्ट से जो पेपर था, उस पेपर का रिव्यू जो है आपको बताएंगे, कैसे क्या पेपर आया है, नॉन टेक कैसा पूछा गया, स्टूडेंट के कितने क्या मार्क्स आए हैं और cutoff जो है कितना क्या जा सकता है। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों, 17 तारीख को जो पेपर था वो iti to में इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक का जो है पेपर था, ट्रेड की यदि बात करें। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूं नंबर जो है स्टूडेंट के कितने क्या आए हैं, तो फ्रेंड्स स्कोर देख के स्टूडेंट का ऐसा लग रहा था कि जैसे पूर्णांक जो है 50 मार्क्स का है क्या, किसी के 25, किसी के 30, किसी के 45, किसी के 48, किसी के 39, किसी के 35, ऐसे नंबर जो है आ रहे थे। हालांकि दोस्तों मैंने भी ये एग्ज़ाम दिया था, मेरे मार्क्स जो है 50 से ऊपर आए हैं। और हमारी जो मतलब दोस्तों जो रूम था जिसमें सेंटर था उसमें दोस्तों एक स्टूडेंट के 62 थे, वरना ज़्यादातर स्टूडेंट के मार्क्स जो है 50 से कम थे। यानी कि दोस्तों अब देखते हैं पेपर कैसा क्या आया। नहीं दोस्तों, इससे पहले अब देखते हैं cutoff जो है कितने क्या जा सकता है। दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है यदि किसी भी कैटेगरी में स्टूडेंट है और 70 प्लस ला रहा है और तो दोस्तों उसके होने के बहुत ज़्यादा चांस है। ठीक है फ्रेंड्स, 70 प्लस यदि किसी के मार्क्स आए हैं और एस सी एस टी में दोस्तों 65 के आसपास मार्क्स आए हैं तो बहुत ज़्यादा संभावनाएं होने की, और ओ बी सी जनरल में 70 प्लस। अब दोस्तों देखते हैं पेपर कैसा आया। देखिए दोस्तों, इसमें जो पेपर था मैं आपको बता दूं, पेपर जो है आपका 1.5 मार्क्स का था, जिसमें 25 क्वेश्चन नॉन टेक, इसमें जीके था, कंप्यूटर था, साइंस था, रीजनिंग था, मैथ था, ये सब था। ठीक है, और 75 नंबर का टेक्निकल था। दोस्तों अब बात करते हैं नॉन टेक कैसा पूछा गया। नॉन टेक दोस्तों काफ़ी इजी था, और पर जैसे मैथ में परसेंटेज के क्वेश्चन थे, रीजनिंग में दोस्तों पासे का क्वेश्चन था, और मैथ में दोस्तों ये ट्रेन जो नाव और धारा का क्वेश्चन था, और एक दोस्तों रीजनिंग में सीरीज दी हुई थी, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट थी, वो बनी नहीं थी। और एक दोस्तों मैथ में ही एक टू की पावर एन प्लस वन वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो भी जो है क्वेश्चन पूछे गए थे। जीके में दोस्तों क्वेश्चन जो है मतलब काफ़ी इजी ही क्वेश्चन थे। एक दोस्तों रेटिना से क्वेश्चन था साइंस में, कंप्यूटर में दोस्तों इनपुट आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन थे। हालांकि एक आध क्वेश्चन थोड़ा सा जो कंप्यूटर में वर्क किया हो उसी को जो है बनेंगे। और फ्रेंड्स एक प्रोग्राम की डेफिनेशन पूछी थी, रूल ऑफ लॉ। और दोस्तों एक क्वेश्चन था कि आप जो है छत्रपति शिवाजी टर्मिनस कहाँ पर है, एक क्वेश्चन ये था, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये दोस्तों जीके जी जीके का पोर्शन काफ़ी ठीक ठाक था, जो नॉन टेक था, जिसमें चार सब्जेक्ट चार चार सब्जेक्ट थे। अब दोस्तों बात करते हैं नॉन टेक टेक्निकल की। टेक्निकल में दोस्तों जो आईटीआई का जो मूल था, यानी कि आईटीआई में जो पढ़ाया जाता है वो ज़्यादा था। हालांकि कुछ क्वेश्चन है जैसे जिसने बीटेक किया है, पॉलिटेक्निक किया है, उसके लिए काफ़ी अच्छा आ, मतलब थे। लेकिन दोस्तों ज़्यादातर क्वेश्चन जैसे मेरे पेपर में दोस्तों ढाई बजे वाली में प्लायर से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, मतलब प्लायर के अलग अलग टाइप होते, हैमर से पूछे गए थे। मतलब ऐसी चीज़ जो पॉलिटेक्निक और बीटेक वाले कम पढ़ते हैं, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा थे। मतलब क्वेश्चन सिंपल ही थे। पेपर का यदि मैं पैटर्न आपको बताऊं तो न्यूमेरिकल कोई क्वेश्चन नहीं था, एक भी क्वेश्चन दोस्तों न्यूमेरिकल नहीं था। हालांकि कुछ डेटा वाले क्वेश्चन थे जो आपको याद होगा, डेटा तो ही जो है आप कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड। तो पेपर पूरा थ्योरेटिकल आ रहा है और पेपर बहुत कम टाइम का था। मेरा पेपर यदि मैं बात करूं दोस्तों आपको, तो मेरा पेपर जो है 50 से 45 मिनट में पूरा पेपर हो गया था, क्योंकि चार चार पाँच क्वेश्चन जो है एप्टी रीजनिंग के थे, तो उनको सॉल्व करने के अलावा आपके पास कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं था जिसमें आप ज़्यादा सोचो। यदि आपको बन रहा है तो ठीक है, यानी कि आपको टिक करना था। अब टिक करने वाले जो क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, आप समझ सकते हो कैसे क्या रहते हैं। दोस्तों कुछ क्वेश्चन मतलब ऐसे थे कि भाई जो रजिस्टेंस होता है उसकी यूनिट क्या होती है, रजिस्टेंस के दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन थे। अमीटर क्या होता है, वोल्ट मीटर क्या होता है, और वोल्ट मीटर जैसे म्यू भी दिया आता तो म्यू का मतलब क्या है दोस्तों, वो माइक्रो होता है। तो ऐसे ही दोस्तों क्वेश्चन थे। सेल के बहुत सारे क्वेश्चन थे दोस्तों, सेल के कम से कम छः से सात क्वेश्चन थे, अलग अलग टाइप के जो सेल है, ठीक है। तो आपका जो पेपर है यदि है तो दोस्तों आप आईटीआई का मूल जो है पढ़ के जाए। जैसे अभी आप 24 तक ये पेपर है तो आईटीआई की कोई बुक ले लें जो आईटीआई में पढ़ाई जाती हो, आईटीआई के सिलेबस वाली। और मार्केट में दोस्तों जो फालतू बुक चल रही है उनसे आप बिल्कुल ना पढ़ें।